हेलो भाई लोग, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में SSC GD 2023 के लिए। जैसे थंबनेल देख सकते हैं, मैंने बहुत बड़ा बड़ा फेंका है। ऐसा वीडियो जो नहीं देखा पछताएगा। physical के लिए बहुत इंपॉर्टेंट भविष्यवाणी है कि मात्र बत्तीस परसेंट बच्चे ही physical पास होंगे। अब वीडियो में दम नहीं हुआ तो डिसलाइक करें, और अच्छा हुआ तो आपको पता ही होगा क्या करना है। हम इतना क्यों थंबनेल पे फेंके हुए हैं, अभी आपको हम क्लियर करते हैं, ठीक है। उससे पहले जो भी भाई हमको धन्यवाद बोल रहे थे अच्छा वीडियो बनाने के लिए, उनको दिल से शुक्रिया। और हम आप लोगों को इसी बात से प्रसन्न होकर एक ऐसा वीडियो लाए हैं जो आप लोग देखिएगा तो कहिएगा कि हाँ ये होता है अच्छा रिसर्च। अगर वीडियो अच्छा नहीं हुआ ना तो कमेंट में बोल दीजिएगा कि आप ऐसे ही वीडियो बनाते हैं, ठीक है। तो चलिए हम शुरू करते हैं और पहले प्रूफ दिखाएंगे, उसके बाद आपको डाटा दिखाएंगे कि कैसे बत्तीस परसेंट बच्चे physical पास होंगे और बाकी बच्चे कैसे फेल हो जाएंगे, ठीक है। जैसे कि मैं कुछ नोटिस के माध्यम से पहले दिखा देता हूं, उसके बाद एक अलग जगह लिखकर आपको समझा दूंगा, ठीक है। पहले प्रूफ दे रहा हूं इसलिए कि बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि आपने कहाँ से वीडियो बना दिया, आपको डाटा या कहाँ से मिला, या आप झूठ बोल रहे हैं। तो उस उनके लिए मैं पहले नोटिस के माध्यम से दिखाऊंगा, उसके बाद आपको एक पेज पे लिखकर अलग से अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं मेरे पास जो ओपन किए हुए हैं ये 2018 का नोटिस है। क्या नोटिस है? जो बच्चे physical पास होके medical के लिए क्वालिफाई हुए थे उसका ये नोटिस है। तो भाई आप पूछेंगे क्यों ये नोटिस क्यों दिखा रहे हैं, तो देखिए क्यों दिखा रहे हैं। जैसे इसमें कुछ डाटा दिया हुआ है, डाटा उस चीज़ का है कि आपका physical इस पे हुआ था 13 अगस्त से 5 अक्टूबर तक इसका physical हुआ था। physical में कुछ यहाँ डाटा है। डाटा क्या है? टोटल क्वालिफाई पाँच लाख पैंतीस हज़ार एक सौ उनहत्तर बच्चे, एब्सेंट हुए थे एक लाख इक्यावन हज़ार, प्रेजेंट हुए थे तीन लाख तिरासी हज़ार और not qualified थे दो लाख आठ हज़ार और क्वालिफाइड थे एक लाख पचहत्तर हज़ार। अभी आप सिर्फ देख लीजिए, इसके बारे में हम आगे बताते हैं, ठीक है। ये एक दूसरा नोटिस है। ये कब का नोटिस है? ये है, ये नोटिस है SSC GD 2021 का, जब medical के लिए लिस्ट आया था, ठीक है। तो यहाँ पे डाटा क्या कहता है, यहाँ पे डाटा ये है कि टोटल कैंडिडेट दो लाख पचास हज़ार बुलाए गए थे, एब्सेंट पंचानवे हज़ार हुए थे, प्रेजेंट एक लाख नवासी हज़ार हुए थे, not qualified छियानवे हज़ार, क्वालिफाइड बानवे हज़ार। बस आप देखते चलिए, हम एक जगह आपको डाटा लिख के दिखाते हैं, ठीक है। आप सिर्फ देखते चलिए। तो आपको मैंने प्रूफ दिखा दिया ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से, उसी चीज़ को मैं एक जगह लिख कर आपको दिखाता हूँ। जैसे आप देखते चलिएगा, उसके बाद मैं अच्छे से आपको समझाते चलूँगा। जैसे मैंने वही लिखा 2018 में पाँच लाख पैंतीस हज़ार बच्चे physical के लिए पास हुए थे। परसेंटेज में पता है मैंने बोला कि एक लाख इक्यावन हज़ार बच्चे एब्सेंट हुए थे। इसका मतलब पता है क्यों मैं बता रहा हूँ? अगर इसको परसेंटेज में हम निकाले तो आपको पता चलेगा कि 28% बच्चे एब्सेंट हो गए थे, यानी जो physical ही देने नहीं गए थे।
रिजल्ट आया था physical के लिए पाँच लाख पैंतीस हज़ार, बारह गुना रिजल्ट आया था। उस वक्त सीट था अंठावन हज़ार कुछ सीट था, उसका जो physical के लिए बुलाया गया था पाँच लाख पैंतीस हज़ार बच्चे को बुलाया गया था, जिसमें अट्ठाईस परसेंट बच्चे तो एब्सेंट हो गए, आए ही नहीं। अब देखिए तो अट्ठाईस परसेंट जब एब्सेंट हुए तो प्रेजेंट हुए इकहत्तर परसेंट। एग्जैक्ट डाटा लिखा हुआ है, हम राउंड फिगर में बताएंगे। प्रेजेंट हुए इकहत्तर परसेंट, और पता है प्रेजेंट में कितने डिस्क्वालीफाई हो गए, मतलब जो physical देने आए थे, ये देखिए डाटा, उनचालीस परसेंट बच्चे तो physical ही क्वालिफाई नहीं कर पाए। समझिए इस बात को, सत्तर परसेंट बच्चा प्रेजेंट हुआ, उसमें से दो लाख आठ हज़ार चार सौ नब्बे बच्चे तो क्वालिफाइड ही नहीं हो पाए, यानी कि टोटल पाँच लाख पैंतीस हज़ार में मात्र चालीस परसेंट बच्चा ऐसा है जो क्वालिफाइड ही नहीं हो पाया। अब देखिए उसके बाद देखिए तो physical में पास कितना हुआ, तो physical में मात्र बत्तीस परसेंट बच्चे पास हुए, ठीक है, बाकी सारे बच्चे फेल हो चुके physical में, क्योंकि वो physical को हल्का में ले चुके थे या जो कहिए, इसीलिए आप लोग physical पे ध्यान दीजिए। चलिए इतना से नहीं होता है, ये तो 2018 का डाटा था, तुरंत जीडी का जो physical 2021 में हुआ है उसका क्या डाटा था, कुछ क्या उसका भी डाटा इसी प्रकार था कि सिर्फ 18 में ही ऐसा हुआ था? 18 का तो अगस्त अक्टूबर में रनिंग हुआ था, और इसका जो है, इसका जो रनिंग 21 का जो रनिंग था वो अप्रैल मतलब मई जून मई में रनिंग हुआ था, अप्रैल मई में इसका रनिंग हुआ था, मई में लगभग रनिंग हुआ था। अब देखिए 21 वाला डाटा को हम लोग देखते हैं, 21 में भी 12 गुना पास किया गया था, लगभग चौबीस हज़ार छात्र थे, दो लाख पचासी हज़ार दो सौ का रिजल्ट आया था, ठीक है। रिजल्ट आने में उसके बाद एब्सेंट हो गए थे पंचानवे हज़ार छः सौ पचास बच्चे, इसका मतलब साढ़े तैंतीस परसेंट बच्चे एब्सेंट हो गए थे। 18 वाले वैकेंसी में 28 परसेंट बच्चे एब्सेंट हुए, 21 वाले वैकेंसी में 33 परसेंट बच्चे एब्सेंट हुए, ठीक है। आगे देखिए, आगे ये है कि यहाँ पे प्रेजेंट कितना हुआ भाई, तो प्रेजेंट हुआ छियासठ परसेंट, एक लाख नवासी हज़ार बच्चे प्रेजेंट हुए थे। अब अगला डाटा देखिए हैरान करने वाला, नॉट क्वालिफाइड कितने परसेंट हुए, तो तैंतीस परसेंट नॉट क्वालिफाइड थे। यहाँ भी 18 में उनचालीस परसेंट नॉट क्वालिफाइड और 21 में तैंतीस परसेंट नॉट क्वालिफाइड, ठीक है। अब क्वालिफाइड कितने हुए, तो physical पास हुए थे मात्र बत्तीस परसेंट बच्चे, 18 में भी बत्तीस परसेंट बच्चे पास हुए लगभग, और 21 में भी बत्तीस परसेंट बच्चे पास हुए लगभग। इससे आप लोग को क्या समझ में आ रहा है, यही समझ में आ रहा है कि physical में बहुत सारे बच्चे एब्सेंट होते हैं, बहुत सारे बच्चे नॉट क्वालिफाइड हो जाते हैं, इसीलिए आप लोग physical का तैयारी कीजिए। अब चलिए कुछ भविष्यवाणी कर लेते हैं, इस बार क्या हो सकता है।
थोड़ा भविष्यवाणी कर लेते हैं हम, 2022 का वैकेंसी है, भविष्यवाणी कर लेते हैं। अरे पिछला डाटा के अनुसार भविष्यवाणी इसको नहीं बोलते हैं, इसको बोलते हैं एवरेज, इसको बोलते हैं रिसर्च, उसके आधार पे बताया जाता है, ठीक है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन पहले ही मैं दिखा चुका हूँ, कोई ये नहीं बोलेगा कि ये फेंक रहा है यूट्यूबर, ठीक है। मैं फेंक नहीं रहा, मैं ऑफिशियल नोटिस के माध्यम से उसके अनुसार आपको एक एवरेज बता रहा हूं कि आप लोग सतर्क हो जाइए। जिसका physical है वो खुश हो जाइए और जिसका physical नहीं है वो सतर्क हो जाइए और physical में लग जाइए, ठीक है। अब देखिए भविष्यवाणी में क्या है। भविष्यवाणी में ये हुआ कि इस बार आठ गुना बच्चे पास होंगे, पचास हज़ार एक सौ सतासी वैकेंसी है, तो लग मतलब एग्जैक्ट चार लाख एक हज़ार चार सौ छियानवे बच्चे physical के लिए पास होंगे, ठीक है। अब्सेंट हम तीस परसेंट को रखते हैं, जैसे कि अट्ठाईस परसेंट अठारह में एब्सेंट हुए थे और तैंतीस परसेंट इक्कीस में एब्सेंट हुए थे, तो हम ऑलमोस्ट तीस परसेंट रखते हैं दोनों का एवरेज। तीस परसेंट बच्चे अब्सेंट हो गए, यानी एक लाख बीस हज़ार चार सौ पचास बच्चे अब्सेंट होंगे। हम आपको बता दें कि इस बार बहुत ज़्यादा बच्चे अब्सेंट होंगे। सीजीएल का पैटर्न चेंज था, बहुत सारे बच्चों ने फॉर्म फिलअप कर दिया था एग्जाम के पैटर्न देखने के लिए, ठीक है। सीएचएसएल का एग्जाम था, एमटीएस का एग्जाम था, बहुत सारे एसएससी वाले बच्चे फॉर्म फिलअप कर देते हैं सिर्फ एग्जाम देने के लिए और उनका नंबर अच्छा होता है और वो रनिंग में नहीं जाते हैं। तो जो अब्सेंट होते हैं दो कारण से एब्सेंट होंगे, तीन कारण से एब्सेंट होंगे। पहला, नंबर ज़्यादा है, रनिंग नहीं है। दूसरा, परीक्षा दिए थे, बस परीक्षा देने के लिए ही, हाइट वाइट नहीं था, परीक्षा दे दिए देखने के लिए। और तीसरा, एब्सेंट वो भी होते हैं जिनका बॉर्डर पे मार्क्स होता है, जिसका मार्क्स एकदम सेम सेम होता है, बहुत सारे बच्चे वो भी नहीं जाते हैं कि physical क्या ही देना जब कुछ होना ही नहीं आगे। तो तीन तरह के बच्चे तो होते हैं जो एब्सेंट होते हैं, ठीक है। बशर्ते बहुत सारे बच्चे वही एब्सेंट होते हैं जो मतलब बस एग्जाम दे दिए थे, सीजीएल वाले बच्चे, ठीक है। अब छोड़िए, आगे बढ़ते हैं इसको आगे बढ़ते देखिए प्रेजेंट लगभग कितना होंगे, तीस परसेंट एब्सेंट हुए तो सत्तर परसेंट प्रेजेंट होंगे, ऑलमोस्ट दो लाख इक्यासी हज़ार बच्चे प्रेजेंट होंगे इस बार के बहाली में। अब not qualified तैंतीस परसेंट, तैंतीस परसेंट क्यों लिए हम, अठारह में उनचालीस परसेंट बच्चे not qualified था, इस बार तैंतीस परसेंट not qualified था, इस बार भी हम तैंतीस परसेंट कह रहे हैं not qualified होगा, बशर्ते इस बार ज़्यादा होगा। क्यों ज़्यादा होगा, जून में रनिंग है और जून में गर्मी होती है, सबको पता है, बाहर निकलना मुश्किल होता है और पाँच किलोमीटर का रनिंग करना है, समझ सकते हैं बहुत मुश्किल होता है रनिंग। अगर आप लोग physical दिए होंगे, अरे physical नहीं भी दिए होंगे तो समझिए जून में लू चलने लगता है, और आपको अगर कितना भी सुबह physical कराए तो आठ से नौ तो बज ही जाएगा, दस तो बजा ही देगा physical कराने में, और दस बजे तक लू चलने लगता है। और गर्मी के दिन में पाँच किलोमीटर रनिंग करना छोटा मोटा बात नहीं होता है, बहुत समस्या होती है। फिर भी हम मान के चलते हैं तैंतीस परसेंट बच्चे जो होंगे वो not qualified करेंगे, तो physical पास कितने करेंगे, टोटल वैकेंसी का बत्तीस परसेंट बच्चे physical पास करेंगे, क्योंकि अठारह में भी बत्तीस परसेंट पास किए, और इसमें भी physical बत्तीस परसेंट पास किए, ठीक है। इस बार वैकेंसी का दुगना मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा, तो मेडिकल के लिए पास होंगे एक लाख, लगभग एक लाख बच्चे पास होंगे, ठीक है। एक लाख बच्चे लगभग मेडिकल के लिए पास होंगे, यानी कि ऑलमोस्ट जितने लोग physical पास होंगे, समझिए जिसका बॉर्डर पे नंबर है उनको छोड़ के लगभग सारे लोग आप लोग मेडिकल के लिए क्वालिफाई ही हो जाएंगे, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिए। तो बताइए वीडियो बवाल था कि नहीं, रिसर्च था कि नहीं? हम कुछ झूठ नहीं बोले हैं, नोटिफिकेशन दिखाए हैं उसके अनुसार लिखे हैं, परसेंटेज में वैल्यू निकाले हैं, आप लोग देख सकते हैं तीनों साल के अनुसार बत्तीस परसेंट लड़का पास होता है। तो आप मतलब वीडियो देख के क्या सीखे? वीडियो देख के यही सीखे जिसका physical है खुश हो जाइए और physical भी करिए, ज़्यादा खुश नहीं होना है। और जिसका physical नहीं है उसको इससे सीखना चाहिए और physical को अभी से ध्यान देना चाहिए। रिजल्ट पंद्रह अप्रैल के पहले तक आ जाएगा और जून जुलाई में आपका physical होगा। physical के लिए पचास दिन से ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा, बशर्ते हमको जहाँ तक लगता है जल्दी ही physical कराया जाएगा, क्योंकि मोदी जी को बांटना है ना रोजगार मेला में रोजगार पत्र, चुनाव भी तो है, तो जल्दी कराना है। तो आप लोग physical में ध्यान दीजिए, जिसका physical नहीं है, ठीक है। क्या लगा वीडियो बढ़िया लगा कि नहीं लगा? अगर वीडियो बढ़िया लगा तो इसको लाइक कीजिए, ठीक है। और अगर अच्छा नहीं लगा, अगर आपको लगता है कि ऐसे ही वीडियो बना रहे हैं तो डिसलाइक कीजिए, ठीक है। और कमेंट कीजिए अगर कोई डाउट हो तो, ठीक है।